हेलो दोस्तों, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2010 के बारे में जानेंगे। इससे पहले ऑलरेडी हम ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के बारे में पढ़ चुके हैं। अगर आप ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल से इसके बारे में जान सकते हैं। ऊर्जा संरक्षण संशोधन अधिनियम 2010 ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 का एक संशोधन है, जिसका उद्देश्य मूल अधिनियम के प्रावधानों को और मजबूत करना है। 2010 के संशोधन द्वारा किए गए कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन यहाँ दिए गए हैं। एक विस्तारित कवरेज संशोधन ने अधिक क्षेत्रों को शामिल करने के लिए ऊर्जा संरक्षण अधिनियम के कवरेज का विस्तार किया, जैसे कि परिवहन और इन क्षेत्रों में नामित उपभोक्ताओं के लिए अनिवार्य ऊर्जा दक्षता उपाय। दो अनिवार्य ऊर्जा ऑडिट संशोधन ने सभी ऊर्जा गहन उद्योगों और वाणिज्यिक भवनों के लिए ऊर्जा ऑडिट अनिवार्य कर दिया, चाहे उनका आकार कुछ भी हो। तीन इमारतों के लिए स्टार रेटिंग नए भवनों के निर्माण में ऊर्जा दक्षता को प्रोत्साहित करने के लिए संशोधन ने ऊर्जा कुशल इमारतों के लिए एक अनिवार्य स्टार रेटिंग प्रणाली की शुरुआत की। चार राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार संशोधन ने ऊर्जा दक्षता और संरक्षण में उत्कृष्टता को पहचानने और प्रोत्साहित करने के लिए राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार की शुरुआत की। पांच दंड संशोधन ने अधिनियम के प्रावधानों का पालन न करने पर दंड में वृद्धि की। ऊर्जा संरक्षण संशोधन अधिनियम 2010 महत्वपूर्ण है क्योंकि यह ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 के प्रावधानों को मजबूत करता है और अधिक क्षेत्रों को शामिल करने के लिए इसके कवरेज का विस्तार करता है। इमारतों के लिए अनिवार्य ऊर्जा ऑडिट और स्टार रेटिंग प्रणाली ऊर्जा दक्षता और संरक्षण को प्रोत्साहित करेगी, जबकि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार इन क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वालों को पहचानेंगे और पुरस्कृत करेंगे। गैर अनुपालन के लिए दंड उन लोगों के लिए एक निवारक के रूप में भी काम करेगा जो ऊर्जा दक्षता को गंभीरता से नहीं लेते हैं। कुल मिलाकर ऊर्जा संरक्षण संशोधन अधिनियम 2010 ऊर्जा दक्षता और संरक्षण को बढ़ावा देने के भारत के प्रयासों में एक कदम आगे है। आशा करते हैं कि आपको ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2010 के बारे में ये जानकारी अच्छी लगी होगी। आगे इस तरह के ज्ञानवर्धक वीडियो को देखने के लिए हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।